तो गाइस आज मैं शेयर करूंगी आप सबके साथ बेसन के हलवे की recipe. बेसन का हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो hello guys, welcome to my channel reetukiduniya, हर हर महादेव। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस पर रखेंगे हम एक कढ़ाई और गैस को कर लेंगे हम ऑन। तो इसमें मैंने एक कटोरी बेसन डाल दिया है और ये बारीक वाला बेसन है। अब इसमें हम आधा कटोरी देसी घी डाल देंगे और इसे हमें अच्छे से भूनना होगा। और हाँ गाइस, आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करो, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और हाँ गाइस, आप गुलाब जामुन की recipe देखना चाहते हैं, जो मैंने गुलाब जामुन बनाए हैं सूजी के, वो भी बिना मावे के, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। और आपको वो recipe अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। तो ये देखिए, हमें इस तरीके से बेसन को भून लेना है। इसे हमें धीमी आंच पर ही भूनना होगा और इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी जब इसे भूनेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें बेसन को भूनते रहना है। इसे हमें चलाते रहना है, नहीं तो हमारा जो बेसन है नीचे से जल जाएगा और वो खाने में कड़वा लगेगा। तो हमें इसे जब तक ये ना भुने इसे इसी तरीके से इसे चलाते रहना होगा। और गाइस, ये हलवा बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। आप एक बार बना लेंगे ना तो आप इस recipe को बार-बार बनाएंगे। तो ये देखिए, हमारा जो बेसन है वो अच्छे से भुन गया है। तो अब इसमें हम पानी डाल देंगे। एक कटोरी बेसन था तो इसमें हम चार कटोरी पानी डाल देंगे और इसे चलाते रहेंगे। और एक कटोरी अब इसमें हम चीनी ऐड कर देंगे, हम इसमें चीनी डाल देंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हम इसमें चीनी डाल देंगे और इसे हम चलाते रहेंगे। और हाँ गाइस, आप इसे चलाते रहना, नहीं तो इसमें गांठें बन जाएंगी यानी लम्स बन जाएंगे और आपका हलवा टेस्टी नहीं बनेगा, क्योंकि जो बेसन होता है वो थोड़ा ठीक होने लगता है पानी डालने के बाद। तो इसे आपको चलाते रहना है जिससे कि इसमें गांठें ना पड़े। तो इस तरीके से आपको चलाते रहना है। तो ये देखिए, और गाइस, आपको सोयाबीन मोमोज या वेज मोमोज या आपको कोई भी recipe देखनी है तो मेरे चैनल पे देख सकते हैं, मैंने डाल रखी है, तो आप जाकर देख सकते हैं। और आपको recipe वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपके लिए ऐसे नए नए recipe वीडियो लेकर आती रहूँगी। तो ये देखिए, हमारा जो हलवा है वो अच्छे से पकने लगा है और ऐसे हमें चारों तरफ से हटाते रहना है कढ़ाई से।
तो ये देखिए इस तरीके से हम इसे चलाते रहना है। और हाँ गाइस, हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा हलवा तैयार? तो हलवा जो है बेसन है का, वो अपने आप कढ़ाई से हटने लगेगा। ये देखिए तो हलवा बनके तैयार हो गया। तो इसे हम नीचे उतार लेते हैं और अब इसे हम सर्व करते हैं। तो यदि आप भी ऐसा सूजी का हलवा बनाकर खाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और एक ये नया हलवा बनके तैयार हो जाएगा बेसन का। तो इस तरीके से आप हलवे को बना सकते हैं और इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगता बनाने में और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो गाइस, आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव। और हाँ गाइस, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना भी ना भूलें।